बाहुबली नेता और पूर्व सांसद आनंद मोहन की पैरोल आज खत्म हो जाएगी। पंद्रह दिनों की पैरोल पर बाहर आए आनंद मोहन घर से बाहर किसी भी कार्यक्रम में नजर नहीं आए। बता दें कि लगातार घर के पारिवारिक कार्यक्रमों में ही सार्वजनिक रूप से नजर आए। उन्होंने इन पंद्रह दिनों में बेटी की सगाई, पत्नी का जन्मदिन और विधायक बेटे चेतन आनंद का जन्मदिन मनाया। जेल जाने से पहले उन्होंने मीडिया से बातचीत भी की। उन्होंने बताया कि विधायक बेटे चेतन आनंद की शादी तय कर दी गई है और अगले साल के अप्रैल में चेतन आनंद की सगाई होगी। वहीं मई के महीने में उनकी शादी तय की गई है। हालांकि अगली बार वह अस्थायी रूप से जेल से बाहर आते हैं या फिर पैरोल पर ही बाहर आएंगे, इसके बारे में उन्होंने कुछ नहीं कहा, लेकिन उन्होंने सब कुछ जल्द ही ठीक हो जाने की बात कही है। आनंद मोहन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मेरे लिए यह पंद्रह दिनों का पैरोल काफ़ी खास रहा। उन्होंने बताया कि इस बीच तीन मौके मेरे लिए अहम रहे। एक सात नवंबर को मेरी बेटी की सगाई हुई, फिर नौ नवंबर को मेरी पत्नी लवली आनंद का जन्मदिन और बीस नवंबर को मेरे बेटे चेतन आनंद का जन्मदिन हुआ। उन्होंने बताया कि चेतन आनंद की शादी तीन मई को होगी और वह उत्तराखंड में होगी। इससे पहले चेतन की सगाई चौबीस अप्रैल को हो जाएगी। वहीं उन्होंने बताया कि बेटी सुरभि आनंद की शादी पंद्रह फरवरी को तय की गई है। आनंद मोहन को पंद्रह दिनों की पैरोल खत्म होने के बाद सहरसा जेल में बीस नवंबर को शाम चार बजे तक चले जाना है। इसको लेकर वह देर रात PATNA से सहरसा के लिए रवाना हो गए थे। उन्होंने बताया कि चेतन आनंद का जन्मदिन बीस नवंबर को है, लेकिन पैरोल खत्म होने की वजह से जन्मदिन उन्नीस को ही केक काट कर मनाया गया। जेल जाने से पहले आनंद मोहन ने अपने समर्थकों को लेकर कहा कि भले मेरे समर्थकों की पीढ़ियां खत्म हो गई, लेकिन आज भी वह मेरे साथ है। पंद्रह साल मैं जेल में रहा, लेकिन मेरे समर्थक मेरे साथ रहे, यह मेरी ताकत है। आनंद मोहन ने कहा कि बहुत जल्द सब कुछ ठीक हो जाएगा, उम्मीद रखिए बहुत जल्द सब कुछ ठीक होने वाला है, निराश होने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि मेरे समर्थक पहले भी निराश नहीं थे। आनंद मोहन गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया हत्या के मामले में पिछले पंद्रह सालों से जेल में है। हालांकि उन्होंने उम्र कैद की सजा काट ली है, लेकिन अभी तक उन्हें रिहाई नहीं मिली। हाल के दिनों में बेटी की सगाई में मुख्यमंत्री NITISHKUMar, उप मुख्यमंत्री tejashwi yadaw से लेकर सत्तारूढ़ दल के कई बड़े नेता पहुंचे थे। बाद के दिनों में भी आनंद मोहन अपने आवास पर कई बड़े नेताओं से मिलते रहे हैं। अब उम्मीद जताई जा रही है कि उन्हें जेल से मुक्ति मिल जाएगी, क्योंकि आनंद मोहन लोक सेवक हत्याकांड में जेल में है। ऐसे में उम्र कैद की सजा काटने के बावजूद राज्य सरकार के ऊपर निर्भर करता है कि उन्हें रिहा करेगी या नहीं।
जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study material.